छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। हमारे पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की इन पंक्तियों के साथ जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद कंपटीशन Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी एक युद्ध स्तर पर कर रहे होंगे। जो छात्र इस वीडियो को पहली बार देख रहा होगा वो इस सत्र को समझने के लिए पहला वीडियो जाके देख सकता है, तो उसे इस, ये सत्र पूरी तरह से अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल का आज का टॉपिक है भारत का नदी अपवाह तंत्र। ठीक है, तो उसे हम स्टार्ट करते हैं। आइए छात्रों, भारत का भूगोल हमारा विषय है और उत्तर भारत की नदियां आज हम पढ़ने वाले हैं, उसके प्रश्न करने वाले हैं। आइए देखिए, भारत पहला प्रश्न है हमारा, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? याद रखिएगा छात्रों, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है जो कि 2525 किलोमीटर है। लेकिन दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी अगर पूछता है प्रश्न में तो याद रखिएगा वो आपका गोदावरी नदी है जो कि 1465 किलोमीटर उसका प्रवाह क्षेत्र है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गंगा नदी। देखिए कितने बार कहाँ कहाँ पूछा है, ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, ये आपका गंगा नदी अपवाह तंत्र का नक्शा है, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसे अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है, प्रश्न सत्र है, प्रश्न सत्र की तरह करेंगे इसे। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक दो है हमारा, बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है। याद रखिएगा साथियों, गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा नाम से पुकारा जाता है, तो इसका आंसर होगा आपका पद्मा नदी। ठीक है, बी आंसर होगा इसका। अब इसे कुछ इस प्रकार समझते हैं, आइए नक्शे में देखते हैं। याद रखिएगा साथियों, गंगा नदी जो कि भागीरथी और अलकनंदा नदी के साथ होते हुए आपका यहाँ से आती है, ठीक है, और ये बांग्लादेश में एंटर लेती है, तो यहाँ इसे पद्मा कहा जाता है। ठीक है, जैसे अभी प्रश्न में हमने कहा करा। और ब्रह्मपुत्र नदी जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश, चीन अरुणाचल प्रदेश से एंट्री लेते हुए आपका यहाँ आके दोनों एक साथ मिलते हैं, तो ब्रह्मपुत्र नदी को आपका बांग्लादेश में कहा जाता है जमुना, और आपका यहाँ जो दिख रहा है जहाँ इनका संगम है वो कहलाता है आपका मेघना। ठीक है, तो इस प्रकार से हम प्रश्नों को याद रख सकते हैं। ठीक है, आइए प्रश्न है उसके सारे देखते हैं। प्रश्न तीन है, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी सुंदरवन का डेल्टा का निर्माण करते हैं। देखिए यहाँ आंसर होगा, ठीक, ये रहा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ इस प्रकार देखिए, ये ब्रह्मपुत्र नदी और ये आपका गंगा नदी, ये पूरा आपका सुंदरवन का डेल्टा का क्षेत्र है, ठीक है। कुछ इस प्रकार समझ सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करें एवं नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। तो पहला है, ये बोलता है कि देवप्रयाग अलकनंदा एवं भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है, बिल्कुल सही है। देवप्रयाग अलकनंदा और भागीरथी नदी के संगम में है, आगे नक्शे में देखेंगे हम। रुद्रप्रयाग अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी के संगम पर अवस्थित है, बिल्कुल सही है ये भी, ठीक है। रुद्रप्रयाग कहाँ है? अलकनंदा और मंदाकिनी नदी, ठीक है। अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है, ठीक है, ये भी सही है। नक्शे में देखेंगे अभी, इसके बाद नक्शा है, ठीक है। केदारनाथ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ी पीठ के रूप में मानी जाती है, ऐसा नहीं है, ये बारह ज्योतिर्लिंग के अंतर्गत आता है ये, लेकिन आपका जो शंकराचार्य ने, जो शंकराचार्य जी ने चार पीठ की स्थापना की है वो कुछ इस प्रकार से है। बद्रीनाथ उत्तर में है जो कि उत्तराखंड में है, ठीक है। रामेश्वरम जो कि तमिलनाडु, तमिलनाडु में है, और आपका पुरी जगन्नाथ जो कि उड़ीसा में स्थित है, ठीक है, पूर्व भाग में, और आपका द्वारका जो है आपका गुजरात में है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से हम इसे याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ नक्शे में दिखा देते हैं आपको, ठीक। देखिए प्रश्न क्या बोल रहा था कि देवप्रयाग अलकनंदा एवं भागीरथी नदी के संगम पे है, बिल्कुल सही है। ये रहा देवप्रयाग, दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये भागीरथी नदी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है और ये अलकनंदा नदी जो यहाँ से बनती है और यहाँ तक क्या आती है, देखिए एक कलर में है ये, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार क्लियर करके दिखाया जा सकता है। हमने क्या पढ़ा, देवप्रयाग, ठीक है, और ये एक कलर में दिख रहा है जो वो भागीरथी नदी है, ठीक है, तो देवप्रयाग। उसके बाद प्रश्न बोलता है रुद्रप्रयाग प्रयाग अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है, आइए उसे भी देख लें, ठीक है। ये रहा मंदाकिनी नदी और ये रहा आपका अलकनंदा नदी, तो ये रुद्रप्रयाग। तो इसे स्क्रीनशॉट लेके समझ सकते हैं अच्छी तरह से। प्रश्न सत्र है, आगे बढ़ते हैं, ठीक। उसके बाद है प्रश्न क्रमांक पाँच, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? अभी पढ़ा हमने, देखिए मंदाकिनी नदी किसका आपका मुख्य प्रवाह क्षेत्र है इसका, तो अलकनंदा आएगा इसका आंसर, ठीक है। इस प्रकार समझ सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए भागीरथी नदी निकलती है, ठीक है। तो ऑप्शन देखो, गोमुख से, गंगोत्री से, तपोवन से या विष्णु प्रयाग से। याद रखिएगा गोमुख से निकलती है आपका भागीरथी, ठीक है, ये इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आइए निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर भागीरथी एवं अलकनंदा नदियां मिलती हैं? अभी बताया था मैंने आपको, भागीरथी और अलकनंदा कहाँ मिलती हैं? देवप्रयाग में, ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक आठ की ओर बढ़ते हैं। यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और उन्हें पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम व्यवस्थित करिए। ओके, ठीक है। देखिए यमुना नदी अगर हम देखें नक्शे में जा सकते हैं, लेकिन पहले ऑप्शन देख लेते हैं। ठीक है, क्या क्या है? बेतवा, केन, सिंध, ये सिंध नहीं होगा, सिंध होगा। ठीक है, सिंध नदी होगा। ठीक, चंबल। ठीक है, तो पहले तो चंबल आती है जी, ऐसे देखते हैं आप एक प्रकार बना के। ठीक है, इस प्रकार से बनाना चाहिए। अप्रोच क्या होगा? चंबल होगा। ठीक है, फिर उसके बाद आपका हो जाएगा सिंध, फिर उसके बाद है आपका बेतवा। ठीक है, फिर उसके बाद है आपका केन। इस प्रकार से होगा। देखिए पहले क्या था हमारा? चंबल। अप्रोच ऐसे रखना है तो चार होगा पहले, कौन कौन सा चार है? एक ही दिख रहा है, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय ना लेते हुए। यहाँ देखें तो अगर ये रहा चंबल, सिंध नहीं बना है यहाँ पर, यहाँ सिंध होगा, यहाँ बेतवा है और यहाँ आपका केन है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। कुछ इस प्रकार से हमें नक्शे में सारी चीज़ें याद होनी चाहिए जिससे कि हम ट्रेस कर सकें। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर नाइन देखें। निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? याद रखिएगा सोन नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सबसे सर्वाधिक है और दक्षिण भारत में कृष्णा नदी का जल धारण क्षमता जो है ज़्यादा है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये रहा आपका सोन नदी, यहाँ दिखेगा आपको ये वाला क्षेत्र जो है सोन नदी अपवाह तंत्र का है जो गंगा नदी में मिलती है। ठीक है, ये आपका कहलाएगा सोन नदी। ठीक है, इस प्रकार से समझ सकते हैं इसे। ठीक, और आपका कृष्णा नदी यहाँ मिलेगी आपको, ये रहा कृष्णा नदी, जल धारण क्षमता दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक दस है हमारा, मोरीबंद डेल्टा निम्नलिखित में से किन डेल्टा का एक उपविभाग है? देखिए प्रश्न पेचीदा है थोड़ा, याद रखिएगा बंगाल का जो डेल्टा है उसी का ही भाग है मोरीबंद डेल्टा। ये कुछ इस प्रकार है कि गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के क्षेत्र में है आपका सुंदरवन डेल्टा, जिसे पूर्व और पश्चिम भाग में बांटा गया है। तो ये पश्चिमी क्षेत्र वाला भाग जो है वो आपका मोरीबंद डेल्टा कहलाता है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये रहा सुंदरवन वाला क्षेत्र। ठीक, और इसे क्या क्या बांटा गया है आपका पूर्व वाला क्षेत्र और आपका पश्चिम वाला। ठीक है, इस प्रकार है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न मान क्रमांक ग्यारह है हमारा, गंगा नदी का मुहाना कहाँ है? सुंदरवन का डेल्टा आंसर होगा इसमें। ठीक है, ये दुंदरवन लिखा गया है, यहाँ सुंदरवन होगा। ठीक है, सुंदरवन, ठीक है, ये गलत होगा, यही आंसर है, मतलब डी आंसर होगा इसका, ठीक है। दुंदरवन लिखा गया, क्षमा चाहूँगा इसके लिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ठीक, यहाँ जो है मुहाना है इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित प्रश्न नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर की ओर बहती है? ठीक है, आइए देखते हैं। गंगा पूर्व की ओर बहती है, ब्रह्मपुत्र नदी पूर्व और दक्षिण की ओर बहती है, नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है, कावेरी नदी पूर्व की ओर बहती है। चबेल नहीं होगा, ये चंबल नदी होगा, ठीक है, क्षमा चाहूँगा इसके लिए, चंबल नदी, ठीक है। तो चंबल नदी कहाँ बहती है? आपका उत्तर की ओर, नॉर्थ दिशा में बहती है, ठीक है। इधर आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक है, ये रहा चंबल नदी, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका, सारी नदियों का आपका सिस्टम है। निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा सिंधु नदी का उद्गम स्थल है? ठीक है, याद रखिएगा तिब्बत मानसरोवर से आपका सिंधु नदी का उद्गम स्थल है, ये रहा, ठीक है। ये यहाँ थोड़ा त्रुटिवश है, ये नहीं होगा, ठीक है। ऐसे यहाँ से सिंधु नदी जाती है, ठीक है। तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल तिब्बत मानसरोवर झील, ठीक। उसके बाद आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सतलज नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ठीक है, तो सतलज नदी का उद्गम स्थल भी कहाँ है आपका? सो आपका राकस ताल में है, ये भी कहाँ है आपका? मानसरोवर में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये रही, रही सतलज नदी, ठीक है। सिंधु नदी, सतलज नदी और ब्रह्मपुत्र नदी, ये तीनों जो है मानसरोवर से निकलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह है, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी चिनाब नदी सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है, अधिकतर पूछा जाता है, ठीक, यहाँ मेंशन नहीं है लेकिन पूछा जाता है। सूची अ नदियों को सहायक नदियों में सुमेलित कीजिए, ओके ठीक है। सिंधु नदी, सतलज नदी बिल्कुल सही है, गंगा, सोन नदी बिल्कुल ये है, ब्रह्मपुत्र नदी, लोहित नदी असम वाले क्षेत्र में बहती है, ठीक है। और ये रहा आपका यमुना, चंबल नदी, तो क्या होगा, एक का इसमें तो दिया ही नहीं है, ये इस प्रकार होगा जी, ठीक है, एक दो तीन और चार, तो क्या होगा, एक का चार दिखाई दे रहा है कहीं, ठीक है, यही होगा इसका आंसर, ठीक है। तो इस प्रकार से एलिमिनेट भी करना है। आगे बढ़ते हैं, आइए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्न में से कौन सा डेल्टा दुनिया के सबसे बड़े मैंग्रोव जंगलों का बसेरा है? ठीक है, तो मैंग्रोव जंगलों का बसेरा मैंने शुरुआत में बताया आपका कौन सा है, सुंदरवन, ठीक है, सुंदरवन का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। आइए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक अट्ठारह है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है? याद रखिएगा, देखिए इसमें याद रखना अनिवार्य है कि जो चीन है, चीन में यारलुंग जांगबो बोलते हैं ब्रह्मपुत्र नदी को। उसके बाद वो एंट्री लेता है कहाँ, अरुणाचल प्रदेश में। यहाँ दिखाई देगा आपको नक्शा, कहाँ गया भाई, अरे आइए नक्शे की तरफ चलते हैं। ये रहा नक्शा, ठीक है, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। ये वाला क्षेत्र है, यहाँ इसको क्या बोलते हैं, यारलुंग जांगबो। फिर ये एंट्री लेता है आपका अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ इसका नाम है दिहांग, ठीक है, क्या नाम है, दिहांग। फिर उसके बाद ये असम की तरफ आगे बढ़ता है तो इसको ब्रह्मपुत्र नदी ही कहते हैं। लेकिन जैसे ही एंट्री लेता है आपका बांग्लादेश की तरफ तो इसका नाम क्या हो जाता है, पहले ही बताया जमुना, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं, ठीक है। हम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, आइए, कहाँ गया, ठीक है। और तिब्बत में याद रखना है इसको सांगपो कहते हैं, सांगिया नहीं होगा, ये सांगपो होगा, ठीक है। क्या होगा, सांगपो, ठीक, याद रखिएगा, सर त्रुटि करे थे और याद हो जाएगा, ठीक है। आइए, भारत में यारलुंग जांगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखना है ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। प्रश्न देखने को मिल गया। उसके बाद है प्रश्न नंबर बीस, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह है, देखिए ब्रह्मपुत्र नदी बिल्कुल है, सतलज नदी बिल्कुल है, सिंधु नदी बिल्कुल है। क्या हो जाएगा इसका आंसर, उपयुक्त सभी, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। और ले चले तुम्हें नक्शे की तरफ, इधर उधर मत सोचो, पढ़ाई करो, अधिकारी अधिकारी बनो, तुरंत दिमाग लगाने लग जाते हो। देखो यहाँ, ठीक है, ये मानसरोवर झील है, तो यहाँ क्या है आपका तीनों नदी, यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी गई, यहाँ सिंधु नदी गई और यहाँ सतलज नदी गई, दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं, आइए, कहाँ गया भाई प्रश्न क्रमांक ये था, ठीक। तो इसका आंसर क्या होगा, उपयुक्त सभी। अब आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर, निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए, ठीक है, बराक नदी, लोहित नदी और सुबनसिरी नदी, हाँ ठीक ठीक। उपयुक्त में से कौन सी अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है। याद रखना है लोहित नदी और सुबनरी सुबनसिरी नदी, ये दोनों जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, पहली बात तो, और ये अरुणाचल प्रदेश की तरफ से बहती है। और बराक नदी जो है ये नागालैंड मणिपुर तरफ बहती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, उपयुक्त में से कौन सा अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है, तो दो और तीन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर हमारा, बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए, ऐसे देख सकते हैं नक्शे में, ये नक्शा उपयोग किए थे क्या हम, ठीक है। तो यहाँ से दिख रहा है आपको ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है इसको। आगे बढ़ते हैं, ये मेंशन नहीं है उसमें। ठीक, प्रश्न क्रमांक बाईस है, क्रमांक बाईस है हमारा, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? याद रखना है, मानस नदी जो है किसकी? ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है। और यहीं आपका मानस बायोस्फीयर रिजर्व मिलेगा आपको, कहाँ है? असम में। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक तेईस है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? बताया था तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है, आपका सांगपो नाम से। ये प्रश्न दोहराया गया है क्या? ठीक है, हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चौबीस है, ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र, ब्रह्मपुत्र का नदी का बहाव क्षेत्र कहाँ कहाँ है? तिब्बत में बिल्कुल है, बांग्लादेश, तिब्बत जो कि चीन का भाग है, बांग्लादेश, भारत, भारत, चीन, बांग्लादेश, तिब्बत, तिब्बत, बांग्लादेश, भारत सही है, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, सिक्किम, इसका आंसर होगा आपका ए। ठीक है, बिल्कुल मिला सकते हैं आप, यूपीपीएससी में पूछा है प्रश्न। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो देख रहे हैं यहाँ पर तिब्बत वाले क्षेत्र में बहा, फिर उसके बाद भारत आया, बांग्लादेश, तीन ही याद रखना है। ठीक, जो कि चीन का भाग है तिब्बत। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ है, नदी है या नदियाँ हैं? ठीक है, दिबांग है, कमेंग है, लोहित है, बिल्कुल सही है। दिबांग, कमेंग और लोहित तीनों ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन, बिल्कुल सहायक नदियों को पढ़ो, रट डालो सब। ठीक है, प्रश्न क्रमांक छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन सा तीस्ता नदी के बारे में सत्य नहीं है? सीजी व्यापम सहायक संपरीक्षक 2021 में पूछा गया प्रश्न है। देखिए देखते हैं, तीस्ता नदी सिक्किम से होकर बहती है, बिल्कुल सिक्किम और पश्चिम बंगाल की प्रमुख नदियों में से एक है तीस्ता नदी, याद रखिएगा। और आपका यह पश्चिम, पश्चिमी हिमालय से निकलती है, ऐसे कैसे पश्चिमी हिमालय से निकलेगी? ठीक है, पूर्व में तो है ये, ये गलत होगा। ठीक, यह पश्चिमी बंगाल से होकर बहती है, बिल्कुल सही बताया मैंने। सिक्किम और पश्चिम बंगाल ये दोनों की आपकी बहुत महत्वपूर्ण नदी है, वहाँ के रोजगार के लिए बहुत ही उपयुक्त नदी है। यह ब्रह्मपुत्र नदी की एक सहायक नदी है, बिल्कुल सही है, तो ये आंसर हो जाएगा इसका। सही नहीं है बोला है ना, ये सही नहीं है। ठीक है, आइए तीस्ता नदी को नक्शे में देख सकते हैं। यहाँ दिख रहा है आपको ये वाली नदी तीस्ता नदी है, सॉरी पश्चिम बंगाल से ऐसे मुड़ के जाती है ऊपर। ठीक है, इस प्रकार से जाती है। आपका क्या बोलते हैं, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है। ठीक है, तो इसे याद रखना अनिवार्य है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका लास्ट जो वीडियो बना था, वीडियो जो था उसमें पूछा गया प्रश्न, जिसके ऑप्शन में कहीं ना कहीं आपका दिक्कत आई थी, तो अब इसका आप उत्तर दे सकते हैं। ठीक है, और आप कमेंट बॉक्स में साथ ही, इसके साथ ही आपको दूसरा भी प्रश्न मिलेगा जिसका उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, आइए ये देख सकते हैं आप, दिखाई दे रहा है स्क्रीन में।
आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज का आपका प्रश्न, जिसका आपको उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो इसी के साथ जय हिंद छात्रों, मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा और आप ज़रूर इसे कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर ज़रूर दें, ठीक है। धन्यवाद।